Hello Everyone, Welcome to ISPCS by Aspirants आपने थंबनेल तो देखा ही होगा थंबनेल में आपको पता चला होगा कि टॉपर्स कैसे 20 बार रिवाइज कर पाते हैं उसके बारे में हम बात करने वाले हैं तो ये जो कॉपी आपके सामने दिख रही है ये जो नोट्स आपके सामने दिख रहे हैं ये आजित्या पांडे सर के हैं जिनका AIR48 है UPSC 2022 में इस वीडियो में हम ये समझने वाले हैं कि कैसे एक टॉपर अपना नोट्स बनाता है एक शॉट नोट्स कैसे बनाया जाए उसमें क्या-क्या elements होने चाहिए और कैसे आप लक्षमी कांत को जो टॉपर कहते हैं कि मैंने 20 बार पढ़ा है 25 बार पढ़ा है तो टॉपर कैसे लक्षमी कांत को 25 बार पढ़ते हैं ये भी समझने वाले है लक्षमी कांत की किताब आपने देखी होगी कितनी मोटी सी किताब है उसको 25 बार अगर कोई revise कर रहा है इसका मतलब है कि कुछ तो बात उसमें छिपी हुई है कोई तो technique होगा जिसका वो use कर रहा है चलिए समय नबर बात करते हुए बात करते हैं उसी technique की आपके सामने जो screen पे दिख रहा है वो preamble का notes है यह chapter जो है लक्षमी कान्त का chapter है आपने पढ़ा होगा तो देखिए कैसे notes बनाया गया है सबसे पहले इन्होंने बताया है कि कुछ preamble के keywords है उसको यहाँ पे side में इन्होंने लिखा है मैं zoom करके दिखाता हूँ आपको यह देखिए यहाँ पे इन्होंने बताया है कि keywords कौन कौन से है preamble में जैसे rights का source क्या है कितनी बार यह question पूछा गया है कि अधिकार का source क्या है तो we the people of India तो जो rights जो अधिकार का स्रोत है वो है people of India भारत की राजव्यवस्था कैसी है इन्होंने short में लिखा है आपको भी समझ में आ जाएगा sovereign socialist secular democratic republic triple sdr इन्होंने लिखा है sovereign socialist secular democratic republic मैं इसको कैसे revise करना है यह भी आपको बता रहा हूँ भारत के सम्विधान का उद्देश से क्या है तो justice, liberty, equality, fraternity सम्विधान को कब अपनाया गया 26 नमबर 1949 कितनी सारी बाते इन्होंने इस चार लाइन में लिखती है और अब आप बताईए कि इसको जब पूरे preamble chapter को यह revise करेंगे तो क्या इनको दुबारा से लक्षमी कांथ पढ़ने की जरूरत है अगर इन्होंने एक से दो बार लक्षमी कांथ पढ़ी है तो यह 20 बार इसी पेज को revise करेंगे और इस पेज को जिसने बनाया है उसको revise करने में 2 से 3 मिनट लगेंगे और आप अगर नहीं बना रहे हैं इस notes को इसी notes से आप पढ़ना चाहते हैं इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम चैनल का लिंक है और इसको आप भी अगर रक्षमी कांथ दो बार पढ़ चुके होंगे तो पांच मिनट में इसको आप revise कर लेंगे देखिए बात करते हैं रिवाइस करके दिखाता हूँ प्रियंबल प्रियंबल में source of authority अधिकार कहां से आया we the people से आया nature of state कैसे है भारत की राजववस्था कैसी है तो sovereign है socialist है secular है democratic है republic है secular जो है वो एक positive concept है positive concept कैसे है आपने अगर लक्ष्मी कांथ पढ़ा होगा आपको अगर conceptual clarity होगी तो आप तुरंथ समझ जाएंगे कि इंडिया में जो secularism है वो west के secularism से बिलकुल अलग है west में religion और politics को एक साथ नहीं मिलाया जाता है हमारे यहाँ polity और religion एक दूसरे के complimentary चलते है religion में polity का हस्त छेप होता है हमारे यहाँ हज की subsidy भी दी जाती है हमारे यहाँ कुमबका आयोजन भी कराया जाता है सरकार की और से next democratic और republic उसके बाद बात करते है objective क्या है क्या उद्देश यह समविधान का ये भी बताया है preamble मे justice किस प्रकार की justice देनी है करने की विश्वास की और पूजा करने की equality देता है किस तरह की status की equality और opportunity की equality दो तरह की समानता देता है उसके बाद fraternity क्या है भाईचारे का उद्देश क्या है तो इसका उद्देश यह एक individual की dignity को maintain करना और unity और integrity जो है इंडिया का उसको upheld करना उसके बाद बात करते हैं कुछ questions जो बार-बार पूछे जाते हैं क्या preamble constitution का part है Supreme Court ने इसके बारे में तीन judgment दी जैकी मैं revise कर रहा हूँ आपके सामने कौन कौन सी judgment सबसे पहला case आया था 1960 में बेरुबारी union का case इसमें कहा था Supreme Court में कि preamble is not the part of constitution ठीक है उसके बाद आया केशवानन्द भारती case 1973 इसमें Supreme Court ने कहा कि preamble is the part of constitution और LIC case 1995 इसमें Supreme Court ने कहा कि preamble is the integral part of constitution ठीक है केशवानन्द भारती सबसे important है आपको पता है basic structure doctrine यहीं से निकल के आया था उसके बाद दूसरा जो प्रशन पूछा जाता है कि is constitutional amendable क्या constitution को हम संसोधित कर सकते है sorry preamble को क्या preamble को संसोधित कर सकते है yes parliament can amend preamble एक बार अब तक किया गया है 42 मा संविधान संसोधन 1976 आप कमेंट करके बताईए कि क्या क्या चीज़ एड की गई थी आपको पता होगा socialist, secular और integrity ये तीन सब्दों को एड किया गया था ठीक है उसके बाद बात करते है objective resolution जो जवाहरलाल नहरू ने प्रपोस्ट किया था उसी basis पर उसी basis पर जो preamble है इंडिया का वो है उसके बाद inact कब किया गया तो constitution के inact होने के बाद preamble को inact किया गया amendment एक बार हुआ है 42nd constitutional amendment of 1976 in which three words were added that were socialist, secular and integrity एन पाल की वाला के नुसार preamble is the identity card of constitution ये बताईए आप कि कितना समय लगा आपको या रिवाइस करने में उसके बाद बाद करते हैं head of democratic republic तो monarchy एक होता है एक होता है republic monarchy में जो head होगा वो hereditary होगा one sanugat होगा राजा का बेटा राजा बनेगा example है Britain ठीक है उसके बाद बाद करते है republic का मतलब क्या होता है राजनेतिक सत्ता जो political power होगी that will lie in the hand of people of that country कैसे तो head of state जो होगा वो elect होगा जैसे हमारे हाँ president है election होता है indirect way में election होता है चाहे directly हो indirectly हो अगर वो elect हो रहा है तो that is called republic उसके बाद political sovereignty है यहाँ पे मतलब हमारे internal और external matters में कोई भी व्यक्ति interfere नहीं कर सकता है absence of any privileged caste किसी को भी privilege नहीं मिला है हाँ acceptance है कुछ जैसे parliamentary privileges those are acceptance of the constitution लेकिन किसी citizen को किसी caste किसी caste religion, sex, race की वज़ा से कोई discrimination नहीं मिलेगा उसके बाद कुछ और important बात democracy दो तरह की indirect democracy और direct democracy कुछ conceptual बातें भी इसमें लिखी है कैसे direct democracy इंडिया में नहीं है इंडिया में indirect democracy direct democracy के कुछ तरीके होते हैं जैसे पहला तरीका होता है referendum what do you mean by referendum? referendum का मतलब है कि कोई bill हो वो तो directly electoral pass देकर pass किया जाएगा ठीक है plebiscite का मतलब क्या होता है plebiscite का मतलब होता है कि जो भी opinion होगा वो जनता के सामने रखा जाएगा voting कराई जाएगी जनता जो कहेगी वो काम किया जाएगा initiative initiative का मतलब होता है कि जब कोई proposal किसी bill का लाया जा रहा है तो हमारे हाँ कहां आता है लोगसभा राजसभा state में बात करें तो विधान सभा विधान परिशत अध्यादेश भी एक तरीका है लेकिन कैसे होगा direct democracy में जो भी bill होगा that will be proposed by the people of the state वहां के लोगों के द्वारा ही प्रपोस किया जाएगा ऐसा तरीका next recall हमारे हाँ recall नहीं right to recall हमारे हाँ नहीं की मांग उठती रहती है what do you mean by right to recall जो representatives को हमने चुना है we should have the right to recall them if they are not working according to the constitution or according to the benefits of people ये होता है उसके बाद यहां पर इन्होंने preamble लगा दिया है आप इसको पर सकते हैं तो आपने इस वीडियो से क्या सीखा इस वीडियो से मैंने जो सीखा है वो मैं बताता हूँ मैंने सीखा कि कैसे एक notes बनाना है और मैंने ये भी सीखा कि कैसे 3-4 मिनट में लक्षमी कांत का एक chapter revise कर लेना है आप बताइए कि लक्षमी कांत के सभी chapters का अगर short note बना दिया जाए 2-2-3-3 page में तो कितना आसान हो जाएगा लक्षमी कांत को 20 बार 25 बार रिवाइस करना जो कि टॉपर्स कहते हैं कि मैंने 25 बार रिवाइस किया है और लिटरली वो 25 बार रिवाइस करते भी होंगे बड़ तरीका ये होता होगा बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू सो मच हमारे टेलिग्र चैनल से आपे नोट्स के लिए भी जोड़ सकते हैं